नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों बात करने वाला हूं आज UPSSSC की कुछ भर्तियों को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट के संबंध में, और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। दोस्तों सबसे पहले बात करता हूं वन दरोगा भर्ती कब तक होगी फाइनल। आखिरकार इस भर्ती का कब तक फाइनल हो पाएगा? इस भर्ती को चलते चलते बहुत लंबा समय हो चुका है। तो दोस्तों आपको बता दूं, इस भर्ती की जो अगली प्रक्रिया है वो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो आपको इसका जुलाई में डीवी देखने को मिलेगा। अब उसके बाद की जो प्रक्रिया है वो है मेडिकल की, है ना। यानी कि पहली प्रक्रिया आपकी डीवी है, उसके बाद इसका मेडिकल है और उसके बाद इसका आएगा फाइनल रिजल्ट। तो अभी इसमें तीन प्रक्रिया होना बाकी है और UPSSSC इस प्रकार की तीन प्रक्रियाओं में करीब करीब छः महीने का समय लगा देता है। तो अगर आप ये मानकर चलिए इसका जुलाई में डीवी हो जाता है और सितंबर तक इसका मेडिकल हो जाता है, तो आपको इस भर्ती का अक्टूबर या नवंबर तक फाइनल देखने को मिलेगा। ठीक है, अक्टूबर नवंबर तक ही आप उम्मीद करें कि वन दरोगा भर्ती का पूरे तरीके से निपटारा हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों बात कर लेते हैं आगे लेखपाल और एएसओ के नए विज्ञापन को लेकर। क्या इस साल लेखपाल और एएसओ की नई भर्ती वाकई में आपको देखने को मिलेगी या केवल एक अफवाह है? देखिए, अगर मैं लेखपाल भर्ती की बात करूं कि लेखपाल का नया विज्ञापन इस साल आएगा या नहीं आएगा, देखिए लेखपाल भर्ती को लेकर मैं बिल्कुल भी आश्वस्त नहीं हूं कि इसका विज्ञापन इस साल जारी होगा। मुझे बहुत ही मुश्किल लग रहा है कि लेखपाल की नई भर्ती आपको इस साल देखने को मिले। तो लेखपाल के नए विज्ञापन को लेकर आप बिल्कुल भी उम्मीद फिलहाल ना लगाएं, ठीक है। लेकिन हाँ, एएसओ का जो नया विज्ञापन है ये आपको इस साल 2024 में देखने को मिलेगा। इस भर्ती की पूरी पूरी उम्मीद है और कुछ पदों का अधियाचन एएसओ का आयोग में आ भी चुका है, ठीक है ना। तो एएसओ वाले उम्मीद कर सकते हैं पूरी पूरी कि इस साल उनको ये भर्ती एएसओ की नई देखने को मिल जाए, ठीक है। बाकी इसको लेकर आप बिल्कुल पॉजिटिव रहें। बाकी लेखपाल भर्ती की कोई उम्मीद इस साल ना लगाएं। अब दोस्तों आगे बात कर लेते हैं UPSSSC के परिणामों को लेकर। देखिए, सबसे पहले बात करने वाला हूं मैं एएसओ, जेई 18 और मंडी के फाइनल रिजल्ट।
देखिए, इन तीनों परिणामों को लेकर आपको मैं एक बात क्लियर कर देता हूँ, जब तक आचार संहिता लगी है तब तक इनका परिणाम आना बहुत ही मुश्किल है, यानी कि आप बिल्कुल मानिए बिल्कुल ना के बराबर है। लेकिन हाँ, इस आचार संहिता में इन तीनों भर्तियों का फाइनल रिजल्ट बनाकर तैयार कर लिया जाएगा, ये बात बिल्कुल सत्य है। और ये बात मुझे प्राप्त हुई है आज UPSSSC कर्मचारी के द्वारा। तो जानकारी यही है कि इन तीनों परिणामों को पूरे तरीके से आचार संहिता में बनाकर तैयार कर लिया जाएगा और जैसे ही आचार संहिता खत्म होती है उसके तुरंत बाद इन परिणामों को जारी करना शुरू कर दिया जाएगा। यानी कि ये तीनों परिणाम आपके जून और जुलाई में जारी कर दिए जाएंगे। बाकी आने वाले डेढ़ से दो महीने में इन तीनों परिणामों को बिल्कुल रेडी करके रख दिया जाएगा। ठीक है, हालांकि जेई 18 के परिणाम को जारी करवाने के लिए चुनाव आयोग से परमिशन मांगी गई थी, लेकिन परमिशन नहीं मिली है। तो ये तीनों परिणाम आपके जून और जुलाई में ही आप उम्मीद करें। बाकी अगर कुछ और चेंज होता है, कुछ और पॉजिटिव न्यूज़ मिलती है तो आपको सबसे पहले इस चैनल पर दे दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मुख्य सेविका भर्ती के रिजल्ट को लेकर। देखिए, फ़िलहाल इस भर्ती पर कोर्ट का स्टे है और जब तक स्टे लगा हुआ है तब तक आप उम्मीद ना करें इसके परिणाम की। बाकी देखिए, परेशान बिल्कुल ना हो। अगर कोई भर्ती कोर्ट में जाती है तो इतना समय तो लगता ही है जितना समय इस भर्ती में लग रहा है। ठीक है, तो बाकी उम्मीद करिए कि जल्द से जल्द इस भर्ती का कोर्ट से निपटारा हो, कोर्ट का स्टे हटे और उसके बाद आपका जल्दी इसका परिणाम जारी हो। क्योंकि मुख्य सेविका भर्ती का परिणाम जो है, डीवी के लिए परिणाम, ये आचार संहिता में भी जारी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है अगर कोर्ट का स्टे हट जाए तो। ठीक है, बाकी उम्मीद करिए बहुत जल्दी ये भर्ती कोर्ट से फाइनल हो गई। बात कर लेते हैं फॉरेस्ट गार्ड के रिजल्ट को लेकर। देखिए, इसका जो मेडिकल का रिजल्ट है वो फंसा हुआ है। बाकी उम्मीद करिए कि इसी महीने में अप्रैल में आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा और उसके बाद मई में, मई लास्ट में या जून के शुरुआत में इसका डीवी भी शुरू कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आज का वीडियो UPSSSC की इन भर्तियों को लेकर। और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।